Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा। SKM study एक ऐसा चैनल है जो प्यारे बच्चों हर एक वीडियो की पीडीएफ फ्री में आपको दे रहा है और कहां पे दे रहा है, अपने Telegram channel SKM study पे जाके वहां से सारे पीडीएफ जो भी आपको वीडियोस दिए जा रहे हैं पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। इसी बात के लिए प्यारे बच्चों आपको एक हज़ार लाइक करना है। जी हाँ, स्टूडेंट पावर को आपको दिखाना है कि हाँ पढ़ाई कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि आप पढ़ रहे हैं तो एक हज़ार लाइक करवाएंगे जरूर। क्योंकि प्यारे बच्चों आप मेहनत कीजिए, मेहनत में आप बस मेहनत कीजिए, बाकी तैयारी यह YouTube channel SKM study ये शिवम आपकी पूरी तैयारी करवाएगा। इस बात की प्यारे बच्चों हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं पूरी ज़बरदस्त तरीके से, क्योंकि आपको चाहिए ही क्या, पूरे आप वीडियो को देखिए शुरू से लेके अंत तक। उसके बाद जो हमारा पीडीएफ दिया जा रहा है एसकेएम टेलीग्राम पर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया है, जाके वहां से प्यारे बच्चों चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे सारे पीडीएफ लिंक अवेलेबल है, वहां पे जाके वहां पे डाउनलोड कर पाएंगे अच्छी तरीके से, ठीक है ना। तो आप एक बार पूरा वीडियो देखेंगे, उसके बाद नोट्स यानी कि पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। जो नोट्स है इसका हर एक नोट्स फ्री में आपको दे रहे हैं, डाउनलोड कर लेंगे तो वहां से अच्छी तरीके से प्यारे बच्चों आप पढ़ाई कर पाएंगे, ठीक है ना। और बोर्ड परीक्षा 2022 में इस बार 95% प्लस यानी कि 95% से ज़्यादा नंबर स्कोर करने की हम तैयारी आपको करवाएंगे। जी हाँ, सामान्य हिंदी जो कि Class 12 वालों का है, 100 में से 100 यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 में आपका आएगा ही आएगा, चाहे जो भी हो प्यारे बच्चों, 100 में से 100 आपका आएगा ही आएगा। और मैं आपका पूरा नंबर स्कोर करवाऊंगा, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। बस आप ज़बरदस्त तरीके से आप बस मेहनत कीजिएगा। आप अपने इस YouTube channel SKM study के साथ आप ज़बरदस्त तरीके से बस मेहनत कीजिएगा, बाकी हम पूरी तैयारी आपका करवा देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे प्यारे बच्चों महत्वपूर्ण दस टॉपिक हैं, वो भी उत्तर सहित। मैं ऐसे प्यारे बच्चों महत्वपूर्ण दस टॉपिक को लेके आया हूँ उत्तर सहित, जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में हर साल आपका पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो सबसे पहला टॉपिक क्या है, हिंदी गद्य साहित्य। जी हाँ, हिंदी गद्य साहित्य से हम लोग देखेंगे कि हिंदी गद्य साहित्य से मेरे बच्चों कौन कौन से वो प्रश्न आएंगे। तो इसमें प्यारे बच्चों बहुविकल्पी हिंदी गद्य साहित्य से पूछे जाते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है, ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन थे? यानी जो ब्राह्मण पत्रिका लॉन्च की गई थी, आई थी हमारी, तो उसके संपादक कौन है, उसके लेखक कौन थे और किस युग के थे? वो जो संपादक थे वो किस युग के थे और किस युग में ब्राह्मण पत्रिका आई थी? भारतेंदु युग की थी या छायावादोत्तर युग की थी या छायावादी युग की थी या द्विवेदी युग की थी? तो जो ब्राह्मण पत्रिका थी के संपादक जो थे वो द्विवेदी युग की थी, क्योंकि द्विवेदी युग में ही यह एक द्विवेदी जो युग है यह एक ऐसा युग है जिसमें ब्राह्मण पत्रिका छपी थी। तो कौन सी युग है प्यारे बच्चों? द्विवेदी युग, द्विवेदी युग की, ठीक है ना, किसकी है? द्विवेदी युग की। अगला है प्रश्न बहुविकल्पी में दूसरा प्यारे बच्चों यहाँ पे, हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप के संपादक थे, यानी जो हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? बालकृष्ण भट्ट थे, प्रताप नारायण मिश्र थे, राधा चरण गोस्वामी थे या बद्री नारायण चौधरी यानी कि प्रेम घन थे। तो हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे प्यारे बच्चों? तो जो हिंदी प्रदीप के संपादक थे वो आपके थे बालकृष्ण भट्ट। कौन थे? बाल कृष्ण भट्ट जी थो जो थे यह हिंदी प्रदीप के संपादक थे। तो हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? बालकृष्ण भट्ट जी थे। अगला प्रश्न है यहाँ पे, प्रश्न क्या है? ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि प्रमुख कवि हैं, यानी जो ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि प्रमुख कवि कौन हैं? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास या नंददास? तो ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि जो प्रमुख कवि हैं वह हैं कबीरदास। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? कबीर दास। कबीरदास कौन है? यह ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि प्रमुख कवि हैं। कौन है? कबीर दास जी हैं। ओके है, चलिए अगला प्यारे बच्चों प्रश्न हम लोग यहाँ पे देखते हैं। प्रश्न क्या है? अष्टछाप, अष्टछाप, और ये जो टॉपिक है दूसरा टॉपिक है, दूसरे टॉपिक से प्रश्न है। हिंदी काव्य साहित्य का विकास, ये टॉपिक से प्रश्न है, ठीक है ना, ये चीजें आपको याद रखना है। चलिए अगला प्यारे बच्चों है हिंदी गद्य साहित्य के विकास से प्रश्न। अष्टछाप के कवियों का संबंध भक्ति काल की किस शाखा से है? यानी जो अष्टछाप है, अष्टछाप के कवियों का जो संबंध है वो भक्ति काल की किस शाखा से है? ज्ञानाश्रयी शाखा से है, प्रेमाश्रयी शाखा से है, राम भक्ति शाखा से है या कृष्ण भक्ति शाखा से है? तो अष्टछाप के कवियों का संबंध भक्ति काल की किस शाखा से है? तो अष्टछाप के कवियों का जो संबंध है प्यारे बच्चों वो भक्ति काल की कृष्ण भक्ति शाखा से है। किस शाखा से है? कृष्ण भक्ति शाखा से है। कृष्ण भक्ति शाखा से क्या है प्यारे बच्चों? अष्टछाप के कवियों का संबंध किस भक्ति काल की किस शाखा से है? कृष्ण भक्ति की शाखा से है। ओके, अगला प्रश्न है यहाँ पे क्या है? अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन किया। जो अज्ञेय जी थे इन्होंने तार सप्तक का प्रकाशन कब किया था? सन उन्नीस सौ सैंतालीस में अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन किया, सन उन्नीस सौ तिरालीस में अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन किया, सन 1931 में किया या फिर सन 1950 में किया। तो अज्ञेय जी ने जो तार सप्तक का प्रकाशन किया था, और इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और यह प्यारे बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर योर बोर्ड एग्जाम, और यह आपके बोर्ड एग्जाम के लिए प्यारे बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण है। लगभग कि हर वर्ष आपका यह पूछा जाने वाला सवाल है। तो वह हुआ था सन उन्नीस सौ तिरालीस में। किस सन में? सन उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट देखें, चलिए तीसरा टॉपिक प्यारे बच्चों अति लघुत्तरी से चालू होता है, जो कि आपका दो दो अंक का बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा, इसलिए आप इसको तैयार ही कर लीजिए तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। प्रश्न क्या है? नई कविता का आरंभ कब से माना जाता है? जो नई कविता है इसका जो आरंभ है यह प्यारे बच्चों कब से माना जाता है? तो नई कविता का आरंभ उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, नई कविता का आरंभ उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जगदीश गुप्त और डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी के संपादन में नई कविता के प्रकाशन से हुआ। तो नई कविता के प्रकाशन से प्यारे बच्चों नई कविता का आरंभ कब माना जाता है? तो नई कविता का आरंभ उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, कब प्यारे बच्चों? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ था। किसने किया था? अगर ये आ जाए कि नई कविता का आरंभ कब हुआ था, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, किसने किया था? तो जगदीश गुप्त तथा डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी। जगदीश गुप्त और डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी जो थे, इन्होंने नई कविता का आरंभ किया था। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे, ज्ञाना नहीं सॉरी ज्ञान मार्गी, ज्ञान मार्गी शाखा के दो कवियों का नाम लिखो। तो ज्ञान मार्गी शाखा के दो कवियों का नाम क्या है? तो ज्ञान मार्गी शाखा के दो कवि हैं, पहले हैं कबीर दास। कौन है प्यारे बच्चों? सबसे पहले हैं कबीर दास और दूसरे पे हैं नानक। पहले कौन है? कबीर दास और दूसरे हैं नानक। ये दोनों के दोनों ज्ञान मार्गी शाखा के दो कवियों के नाम हैं। तो ज्ञान मार्गी शाखा के दो कवियों के नाम कौन हैं? कबीर दास और नानक। ये दोनों दोनों कौन हैं? ज्ञान मार्गी शाखा के दो कवियों के नाम हैं। क्लियर है? अब प्यारे बच्चों यहाँ पे चौथा जो टॉपिक है यह गद्यांश पर आधारित प्रश्न है। किस पे है? गद्यांश पर आधारित प्रश्न है। ओके, तो यहाँ पे गद्यांश क्या है? गद्यांश पहले हम लोग सबसे अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, उसके बाद सारे प्रश्नों के उत्तर एक एक करके हम लोग देखेंगे।
मुझे मानव जात की दुर्दम निर्मम धारा के हजारों वर्षों का रूप साफ साफ दिखाई दे रहा है। यानी कि प्यारे बच्चों, आचार्य राम प्रसाद जी, आपको पता होना चाहिए कि जो अशोक का फूल है उसमें ही जो मानव जात के बारे में पूरा वर्णन किया गया है, मनुष्य के बारे में बताया गया है। तो जो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि मुझे मानव जात की दुर्दम निर्मम धारा के हजारों वर्षों का स्वरूप दिखाई दे रहा है। मनुष्य की जीवनी शक्ति बड़ी निर्मम है, वह सभ्यता और संस्कृति के वृथा मोहों को रौंदती चली आ रही है। न जाने कितने धर्माचारों, विश्वासों, उत्सवों और व्रतों को धोती बहाती यह जीवन धारा आगे बढ़ी है। संघर्षों से मनुष्य ने नई शक्ति पाई है। हमारे सामने समाज का आज जो रूप है वह न जाने कितने ग्रहण और त्याग का रूप है। देश और जाति की विशुद्ध संस्कृति केवल बाद की बात है। अब यहाँ पे तो आप पढ़ लेंगे, अब आपका बस काम है कि इसको बढ़ा चढ़ा कर लिखना, और ये बहुत ज्यादा टफ काम बिल्कुल भी नहीं है। बस आप इनके लेखक और कहाँ से लिया गया है ये चीज बस आप पढ़ लेंगे तो इसको आसानी से कर पाएंगे। तो सबसे पहले वो पूछेगा आपके परीक्षा में कि गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। यानी कि जो उपर्युक्त गद्यांश है, ऊपर दिया गद्यांश है, यह इसका पाठ का नाम क्या है और लेखक का नाम क्या है। तो पाठ का नाम है अशोक के फूल, अशोक के फूल, और लेखक कौन है? वो है आचार्य हजारी प्रसाद। आप सीधा लिख देंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य में संकलित गद्य में संकलित अशोक नामक फूल से लिया गया है, जिसके लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। या तो आप ऐसे लिख दीजिए, या फिर जो मार्केट में क्वेश्चन बैंक मिलती है उसकी भाषा लिखेंगे। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक गद्य भाग में संकलित तथा हिंदी के विख्यात निबंधकार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित अशोक के फूल नामक निबंध से अवतरित है। क्लियर है इतना? आपको इतना समझ में आया होगा।
अब अगला वो प्रश्न पूछेगा कि रेखांकित अंश की व्याख्या करो, यानी कि जो रेखांकित अंश है उसको आपको अपने भाषा में अच्छे से लिखना है ताकि आपको भी समझ में आ जाए और जो आपका कॉपी चेक करेगा उसको भी ये सारी चीज़ें समझ में आ जाए। आप लोग ऐसे मत लिख दीजिएगा कि जो कॉपी चेक करने वाला है उसको बेचारे को खुद ही नहीं समझ में आए तो नंबर क्या देगा, ठीक है ना। तो आपको अच्छे से लिखना है। और यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या करना है कहाँ से कहाँ तक। मुझे मानव जात की दुर्दम निर्मम धारा के हजारों वर्षों का रूप, हजारों वर्षों का रूप साफ दिखाई दे रहा है। मनुष्य की जीवनी शक्ति बड़ी निर्मम है, वह सभ्यता और संस्कृति के वृथा मोहों को रौंदती चली आ रही है। तो यहाँ से यहाँ तक रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, ठीक है ना। और इसकी PDF Telegram channel SKM कहाँ पे मिलेगी, SKM study पर इसकी पीडीएफ आप फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया है। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि, इसकी व्याख्या क्या हो जाएगा, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि मानव जाति के विकास के हजारों वर्षों के इतिहास के मनन और चिंतन, मनन और चिंतन के परिणाम स्वरूप उन्होंने जो अनुभव किया है वह यह है कि मनुष्य में जो जीवी विषा है वह अत्यधिक निर्मम और मोह माया के बंधनों से रहित है। सभ्यता और संस्कृति के जो कतिपय व्यर्थ बंधन या मोह थे वह सबको रौंदती वह सबसे आगे चली गई है। बस इतना आपको लिखना है। अगला इन्होंने प्रश्न यहाँ पे पूछ लिया है कि मनुष्य की जीवन शक्ति को निर्मम क्यों बताया गया है, यानी जो मनुष्य की शक्ति है उसको निर्मम क्यों बनाया बताया गया है। तो अपने वर्तमान से कभी भी संतुष्ट न रहने के कारण मनुष्य सदैव परिवर्तन हेतु संघर्षशील रहा है। स्वयं को और समाज की परिस्थितियों को परिवर्तित करने हेतु उसने जो संघर्ष किए हैं वह संघर्षों के परिणाम स्वरूप ही उसने नई शक्ति पाई है। यहाँ पे अगला प्रश्न पूछा है, ग्रहण और त्याग का रूप क्या है, यानी जो ग्रहण और त्याग का रूप क्या है। तो समाज का रूप न जानने कितने ग्रहण और त्याग का रूप है। जो वर्तमान समाज का रूप है, वर्तमान जो समाज का रूप है वह न जाने कितने ग्रहण और त्याग का क्या है, रूप है। अगला इन्होंने प्रश्न पूछा है, लेखक यहाँ पे मनुष्य ने नई शक्ति किससे पाई, यानी जो मनुष्य है यह नई शक्ति पाई है, तो यह नई शक्ति किससे पाई है, तो मनुष्य ने जो नई शक्ति पाई है वो वर्तमान से कभी संतुष्ट न रहने के कारण मनुष्य सदैव परिवर्तन हेतु संघर्ष करता है और स्वयं और समाज की परिस्थितियों को परिवर्तित करने हेतु उसने जो संघर्ष किए हैं वह संघर्षों के परिणाम स्वरूप ही नई शक्ति है। यहाँ पे मैंने इसको गलत बोल दिया था कि मनुष्य की जीवन शक्ति को निर्मम क्यों बताया गया है, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा यह यह होगा कि मनुष्य की जीवन शक्ति को निर्मम इसलिए बताया गया है क्योंकि वह सभ्यता और संस्कृति के वृथा मोहों को रौंदती चली आ रही है। अगला है, लेखक ने किसे बाद की बात बताई है? लेखक जो है वह किसे बाद की बात बताई है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देश और जात की विशुद्ध संस्कृति को बाद की बात बताया है। चलिए अगला प्यारे बच्चों, यहाँ पे पांचवा जो टॉपिक है वह आपका जीवन परिचय से रिलेटेड है। और किसका जीवन परिचय हम लोग देखेंगे? आचार्य हजारी प्रसाद जी का जीवन परिचय देखेंगे। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म कब हुआ था? सन 1907 ईस्वी में हुआ था। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म कब हुआ था? सन 1907 ईस्वी में हुआ था। मैं प्यारे बच्चों पॉइंट में दिया हूं, आप अच्छे से याद करेंगे। स्थान क्या था? बलिया जिले के दुबे का छपरा नामक स्थान पर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म हुआ था। पिता का नाम श्री अनमोल द्विवेदी था। इनके पिता का नाम क्या था? श्री अनमोल द्विवेदी था। मृत्यु कब हुई थी? 19 मई सन उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की मृत्यु हो गई थी। इनकी कौन कौन सी रचनाएं थी? अशोक के फूल, कबीर, साहित्य का मर्म, पुनर्नवा, संदेश इत्यादि इनकी प्रमुख रचनाएं थी। अब कथा भारती पर आधारित प्रश्न आता है तो प्यारे बच्चों ध्रुव यात्रा का आप तैयार कर लेंगे और it is very important question for UP board exam 2022, ठीक है ना। और ध्रुव यात्रा वाला आप तैयार कर लेंगे, शीर्षक, कथानक यानी कि कहानी जो कथा है उसको, और उद्देश्य, इन तीनों टॉपिक को आपको अच्छे से पढ़ के रिवाइज करके जाना है। आने वाले वीडियो में हम सारी चीजों को अच्छे से एक्सप्लेन करने वाले हैं, इसलिए आप SKM study, SKM study YouTube channel को जरूर subscribe करें। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल है जहां पे आपको Pdf फ्री में यानी जो नोट्स है वो फ्री में प्रोवाइड कराई जा रही है, ठीक है ना। सातवां प्यारे बच्चों, संस्कृति गद्यांश पद्यांश श्लोक से प्रश्न है। पद्यांश को ही श्लोक भी बोला जाता है, तो यहाँ मैंने श्लोक को लिया है, ठीक है ना, संस्कृत का है क्या श्लोक? भाषा सुमुख्या मधुरा दिव्या गीवाण भारती तस्याही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुभाषितम। तो ये प्यारे बच्चों आपका क्या है? श्लोक है। यह क्या आपका श्लोक है। और इस श्लोक का संदर्भ और अनुवाद करना है। अनुवाद किसमें करना है? हिंदी में करना है। तो सबसे पहले संदर्भ लिखेंगे। यहाँ पे एक आया सुभाषितम, यानी कि कहां से लिया गया है? सुभाषी रत्नानि, सुभाषित रत्नानि नामक पाठ से लिया गया है। क्या लिया गया है? यह श्लोक लिया गया है, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर जोड़ दिया है। तो यह पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृति भाग में संकलित, संस्कृत भाग में संकलित सुभाषी, सुभाषित रत्नानि नामक पाठ से लिया गया है। यह संदर्भ हो गया। और इसका अनुवाद क्या हो जाएगा? भाषाओं में संस्कृति सबसे प्रधान मधुर और अलौकिक है, उससे मधुर उसका काव्य है और उस काव्य से मधुर उसके सुंदर हैं। ठीक है, इसका क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? अनुवाद हो जाएगा। अब आठवां टॉपिक है, वो क्या है प्यारे बच्चों? मुहावरे एवं लोकोक्तियां। तो सबसे पहले मैंने मुहावरे को उठाया है। मुहावरे में प्यारे बच्चों उठाया है अंधे की लाठी, अंधे की लाठी अर्थात एकमात्र सहारा। कमल अपने वृद्ध माता पिता के लिए अंधे की लाठी है। बस क्लियर है, इतना आप लिख देंगे, ठीक है ना। दूसरा है अंगार उगलना, यानी कि कठोर बात करना, यानी कि राम बातें क्या कर रहा है, मानो वह अंगार उगल रहा है, बात करने का सहूर ही नहीं है बिल्कुल, ये लिख देंगे। अब यहाँ पे नौवां टॉपिक है लोकोक्तियां। लोकोक्तियां में पहला है मैंने लिया है एक ही थैली के चट्टे बट्टे, अर्थात एक जैसे दुर्गुणों वाले। जो नेता होते देखते होंगे सब अपनी अपनी बात करते हैं, लेकिन सब एक ही थैली के होते हैं, अर्थात कह सकते हैं लक्ष्मण हो या भारती, ये जितने भी नेता हैं सभी एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। अगला लोकोक्ति है आगे नाथ न पीछे पगहा, यानी कि बंधनहीन। बंधनहीन यानी कि वो किसी बंधन में नहीं है, ना उसके माता पिता का उसके ऊपर कोई प्रेशर है, ना उसके घर वालों का, ना फैमिली मेंबर का, मतलब किसी का भी नहीं है, एकदम फ्री है। अर्थात श्याम के कार्यों का अनुसरण मत करो क्योंकि उसके तो आगे नाथ ना पीछे पगहा, यानी कि उसके आगे पीछे कोई नहीं है, लेकिन तुम्हारे साथ तो ऐसा नहीं है ना, आपके साथ तो सब लोग हैं, इसलिए आप अच्छे काम करिए। अब यहाँ पे टॉपिक टेन मैंने लिया, लास्ट टॉपिक संधि विच्छेद लिया प्यारे बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। मध्वरीह, मध्वरीह शब्द का संधि विच्छेद क्या है? मधुधन वरीह, मधुधन अरिह, मधन ध्वरीह, मधुधन रि सह। तो मध्वरी शब्द का संधि विच्छेद जो है वह प्यारे बच्चों आपका मधुधन अरिह। क्या है? मधुधन आ रही है। तो ये प्यारे बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है और अपने Telegram channel SKM study को जरूर subscribe करें, यूट्यूब को भी प्यारे बच्चों subscribe करें, क्योंकि आपको Pdf नोट्स फ्री में आपको प्रोवाइड की, की जा रही है और लाइक तो बनता है। ऐसी वीडियो चाहिए प्यारे बच्चों चैनल को जरूर से जरूर subscribe करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।